तो फ्रेंड्स, सबसे पहली टिप हमारी मटर को लेकर है। तो इस समय जैसे विंटर्स का मौसम चल रहा है तो हम लोग सोचते हैं कि मटर को सेव करके कैसे रखें जिससे वो सारे साल हम लोग चला सकें। तो इसके लिए बहुत ही एक ईजी ट्रिक है कि जिसमें कि आपको बिल्कुल भी इसको उबालना उबालना नहीं पड़ेगा। आपको क्या करना है कि मटर को आप एक बर्तन में ले लीजिए और उसमें आप अपना कोई भी वेजिटेबल ऑयल दो तीन चम्मच के करीब डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इसको बिल्कुल भी बॉयल वगैरह नहीं करना है कि कच्चे ही मटर हैं। और इसमें आप इसको डाल के मिक्स करके और फिर क्या करेंगे हम लोग इसको एक एयर टाइट डब्बे में भर लेंगे और फिर इसको जो है हम लोग फ्रीज़र में रख देंगे। फ्रिज में नहीं रखना है, फ्रीज़र में रखना है। तो इस तरीके से अगर आप मटर को स्टोर करेंगे तो आपके मटर आराम से छः सात महीने तक चल जाएंगे और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। देखिए इस तरीके से एयर टाइट डब्बे में इसको रख लेंगे हम लोग और ये बिल्कुल सेफ़ रहेंगे फ्रीज़र में। आपको जब चाहिए, जितने चाहिए आप उसको निकाल के यूज़ कर सकते हैं। और आप इसको जो बैग्स होते हैं ना, रिफ़िल बैग्स जिसमें कि आप नमकीन वगैरह आती है, उसको भी साफ़ करके उसमें भी भर के एयर टाइट तरीके से आप लोग इसको रख सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप हमारी जो है आलू को लेकर है। तो आलू जब हम लोग बॉईल करते हैं ना तो लगता है कि हाथ में बहुत गरम गरम लग रहा है और कभी-कभी हमें लगता है कि जल्दी से ही छीलने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो उसको आप इस तरीके से छीलिए कि आप उसको एक फॉर्क में पकड़ लीजिए और फिर धीरे-धीरे छील लीजिए, तो आपको ज़्यादा गर्म का एहसास नहीं होगा और आराम से आपका आलू छिल जाएगा। तो ये आलू को, बॉयल आलू को, गर्म आलू को छीलने की बहुत ही अच्छी ट्रिक है, इसको फ्रेंड्स फॉलो ज़रूर करिएगा और आपको ये बहुत ही आसान लगेगी इस तरीके से आलू छीलना। इस तरीके से आपके जितने भी आलू हैं आप लोग उसको छील के तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप हमारी प्याज को लेकर है कि जब हम लोग प्याज को काटते हैं तो आंसू बहुत आते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, आपको प्याज को छीलने से पहले आधा घंटा के लिए आप फ्रीज़र में रख दीजिए। तो ये जब ठंडे हो जाएंगे इसके बाद आप इसको निकालिए और इसको छीलिए और इससे आपको फिर बिल्कुल भी आंसू नहीं आएंगे। और जितने चाहें आप प्याज काट सकते हैं, आपको बिल्कुल भी आंसू नहीं आएंगे। लेकिन आपको क्या करना है, इसको फ्रीज़र में रखना है। फ्रीज़र में नहीं तो फ्रिज में एक घंटे के लिए रख दीजिए। तो इस तरीके से प्याज छीलना बहुत ही आसान हो जाता है। देखिए इस तरीके से आपको जितने प्याज छीलने हैं ऊपर का ही भी निकाल लेंगे, हमारा प्याज छिल के अब तैयार हो गया और एक भी आंसू नहीं आया मुझे इससे। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप हमारी जो है ये गरम मसाले को लेकर है। तो जब भी हम लोग मार्केट से खड़ा गरम मसाला लाते हैं तो उसको हम लोग ऐसे ही पीस लेते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से पीसेंगे ना, इसको थोड़ा-थोड़ा भून के तैयार करके रख लीजिए, भून के रोस्ट करके रख लेंगे, उसके बाद पीसेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। तो आप ये ट्रिक भी ज़रूर आजमा के देखिएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट टिप हमारी जीरे को लेकर है। ये कभी-कभी हम लोग को घर में अचानक दही बड़े चाट वगैरह की बनाने के मन होता है, तो अगर हम जीरे को पहले से ही भून के तैयार करके पीस के रख लेंगे तो इससे हमारा बड़ा आराम हो जाएगा। इस तरीके से जीरे को भी आप भून के पीस के रखिए तो ये ज़्यादा बेटर होता है। तो फिर देखिए नेक्स्ट टिप हमारी हरी मिर्च को लेकर है। तो हरी मिर्च कभी-कभी घर में बहुत ज़्यादा आ जाती है तो ये ख़राब होने का डर रहता है। तो इसको हम लोग कैसे स्टोर करेंगे, इसके सारे छिलके के ऊपर के जो ये छिलके होते हैं ना, डंडियाँ इसको निकाल लेंगे और उसके बाद हम लोग इसको साफ़ करके धो के पोंछ के रख लेंगे और फिर इसको हम लोग स्टोर कर लेंगे फ्रिज में। और फिर नेक्स्ट स्टेप हमारी अदरक को लेके, अदरक के छिलके को भी इसी तरीके से हम लोग धो के सुखा के रख लेंगे और उसके बाद हम लोग इसको चाय की पत्ती में डाल देंगे तो बिल्कुल सेम अदरक वाली चाय का ही टेस्ट आएगा। देखिए इस तरीके से धूप में सुखा लीजिए और उसके बाद इसको स्टोर करके चाय के डिब्बे में डाल दीजिए।